नमस्कार, जय श्री राम। मैं अपने इस वीडियो में चर्चा करने जा रहा हूँ कि आदमी आशावादी कैसे बने, बच्चों को आशावादी कैसे बनाया जाए। बच्चों को आशावादी बनाने के लिए हमको कुछ एक्शन में जाना पड़ता है। बच्चों को आशावादी बनाने के लिए ये बताना पड़ेगा उनको कि जितने भी समस्याएँ हैं सब उनको हारती हैं, समस्याएँ कोई जीतने के लिए होती नहीं है। और बच्चे लोग हमेशा विनिंग पोजीशन में ही रहते हैं, या कोई भी बड़े आदमी, कोई भी आदमी विनिंग पोजीशन में ही रहता है, समस्याएँ हमेशा हारने के लिए होती है। अब बच्चों के साथ टीवी है, फ्रिज है, चंद्रयान पर जाना है, मोबाइल है, स्पुतनिक है और एनी चीज़, एनी इन्वेंशन जो वैज्ञानिक अनुसंधान होते हैं वो उसको बताना पड़ेगा कि सभी अनु, वैज्ञानिक अनुसंधान ये आशावादी लोगों ने ही किया है, निराशावादी लोगों ने कुछ भी नहीं किया है। संभवतः निराशावादी लोग संभवतः एक भी चीज़ अपने जीवन में कभी नहीं ले पाए। बट इस समस्या का, इस समाज का समस्या ये है कि 50% लोग निराशावादी होते हैं, 50% लोग सभी आइडिया के खिलाफ होते हैं। जितने भी कुछ आइडिया आप देंगे सभी आइडिया उनके खिलाफ होंगे, उनको धकेलते हैं, उनको आगे बढ़ने से रोकते हैं और आगे बढ़ने से रोकने के लिए फिर उनको मनोबल गिरता है। ऐसे मनोबल को आशावादी को कभी नहीं गिरना चाहिए। ऐसे लोग निराशावादी होते हैं। 50% लोग निराशावादी होते हैं, ये लोग सभी आइडिया के खिलाफ होते हैं। नंबर टू, 25% लोग नॉर्मली न्यूट्रल होते हैं और न्यूट्रल होते हैं तो इनका कुछ भी लेना देना समस्याओं से होता नहीं है। ये किसी भी समस्या को आ, हो गया तो अच्छी बात, नहीं हुआ तो अच्छी बात, अपने को उसे कुछ लेना देना नहीं, अपने को बस एक बने रहो, किसी पोजीशन में लगे रहो, अपना काम चलाते रहो, बस यही इनकी समस्याओं रहता है। ये रोजी रोटी की समस्या इनकी बनी रहती है। इसलिए 25% नॉर्मली न्यूट्रल होते हैं और ये लोग किसी भी चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए न साथ देते हैं और न आगे बढ़ने के लिए किसी को रास्ता देते हैं। ये 25% लोग ही होते हैं। अब 20% लोग पॉजिटिव और निगेटिव दोनों होते हैं। ये 20% लोग जो है आशावादी और निराशावादी दोनों होते हैं। अब आशावादी किसको कहते हैं? जो अगर आशावादी लोग ये 20% लोग को अगर कन्विंस कर देंगे तो ये आशावादी बन जाएँगे। अगर कोई निराशावादी आदमी इनको कन्विंस कर देगा ट्वेंटी परसेंट लोगों को, तो ये निराशावादी बन जाएँगे। ये अपने आइडिया बदलते रहते हैं। अगर आशा आदमी बोला, आशावादी आदमी बोला तो आशावादी बन गए, निराशावादी में किसी ने बोल दिया तो निराशावादी बन गए। अपने आइडिया बदलते हैं और इनका कोई ओपिनियन नाम कोई चीज़ होती नहीं। लेकिन फाइव परसेंट लोग एक क्यूरियोसिटी से देखते हैं, सोचते हैं कि देखें होता क्या है, सोचते हैं कि हम ठीक है कोई ना कोई कुछ तो होगा, हम किसी न किसी तरह एक्शन में तो बढ़ें। एक्शन में बढ़ने वालों को किसी को निर्भीक बनाना चाहिए, हर आदमी को निर्भीक बनाना चाहिए और एक्शन में बढ़ने वाले को कभी रास्ता रोकना नहीं चाहिए। ये लोग कभी आशावादी लोग कभी फेल्योर में भी चले जाते हैं, कभी विनर में भी चले जाते हैं। ये फेल्योर विनर ये एक दिन का, एक समय का, एक जीवन का एक जो है कारण होता है। फेल्योर विनर होता है, होने दीजिए, विनर भी होता है, होने दीजिए और आगे बढ़ते रहिए। कहा जाता है कि जंप इनटू एक्शन, पहले एक्शन में कन्वर्ट तो कीजिए, एक्शन में तो जाइए तो सही, लोग आपको रास्ता देंगे ही। और success is waiting for you, success आपके लिए वेट कर रही है, सफलता आपके लिए वेट कर रही है। एक एग्जाम्पल बता रहे हैं, मेरा ग्रैंडसन वंश कुमार सिंह जो एक ड्रोन बना रहा है, वो उसको बहुत सारी कंपनी ये अप्रोच कर रही है और ड्रोन बनाने के लिए आगे बढ़ भी चुका है। उसके कॉलेज से बहुत सारे रिवार्ड मिल रहे हैं वो ड्रोन बनाने के लिए, और वो उसको मैं बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ, उसको थैंक यू वेरी मच बोलता हूँ, इसलिए आगे कम से कम एक्शन में तो गया, फाइव परसेंट के लोग के श्रेणी में आ तो गया और एक्शन में जाने के बाद वो आगे बढ़ते रहता है। ठीक इसी तरह मैं बताना चाहता हूँ कि एडिसन का एक एग्जाम्पल ले लीजिए। एडिसन जो है बचपन में उसको बच्चे लोग जो दूसरे बच्चे होते थे उसको लिख देते थे कि ऑल उल्लू, उल्लू लिख करके वो उसको चिढ़ाते रहते थे। बच्चे बोला करते थे तुम पहले खड़े हो जाओ, टीचर तुमको तो दंडित करेंगे ही। ये हालत थी। वो मैथमेटिक्स में या किसी भी सब्जेक्ट में कोई स्कोर नहीं करते थे, ये उनकी हालत थी। लेकिन वही एडिसन एक हजार बार तक फेल्योर झेलते रहे, फेल्योर झेलते रहे, लेकिन बोले क्या? ये वो ये बोले कि फेल्योर से मैं ये सीखता हूँ कि बल्ब कैसे नहीं बनता है।
बल्ब कैसे नहीं बनाया जाए, जाना चाहिए, इस फेल्योर से मैं ये सीखता हूँ। और इस तरह फेल्योर करते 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 एक दिन बल्ब बनाए, एक दिन विनिंग पोजीशन में गए और उस बल्ब से सभी लोगों की रोशनी, सभी समाज में रोशनी, सभी लोगों के घर में एक एक चीज़ की रोशनी सबकी मिलती गई, जिसके कारण हम आज ये अच्छे रोशनी में पड़े हुए हैं। और उसके बाद बहुत सारी समस्याएँ होती है। इस सब के साथ एक और सिंपल मैं चीज़ बता देता हूँ कि एक जो है an optimize sees, an optimize person sees an opportunity in every calamity, whereas pessimist sees a calamity in every opportunity. ये है समस्या। ये जो है optimize person, optimist person, optimist person जो है ये हर समस्या में, हर कलामिटी में समस्या, समस्या ढूंढते रहते हैं, हर कलामिटी में एक अपॉर्चुनिटी देखते रहते हैं। वो ऑप्टिमिस्ट पर्सन हर कलामिटी में एक अपॉर्चुनिटी देखते रहते हैं, जबकि एक निराशा वाला आदमी एक अच्छी से अच्छी परिस्थिति में भी एक कलामिटी ढूँढने लगता है। ये निराशावादी लोगों का एक लक्षण है। इस तरह मैं आप लोगों से चाहूँगा कि आप लोग इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और इसके साथ मैं चाहूँगा कि मेरे बच्चे को कंग्रेचुलेट भी बोल दीजिए, अच्छी बात होगी। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।